इस लेवस चैंज किया है देखिए स्टूडेंट CBST ने केमेस्ट्री के जो स्लेवस है उसके अंदर जो ये 2020 और 2021 है इसमें solid state chapter को फिर से include कर दिया है ठीक है solid state जो चैप्टर था ये फिर से include कर दिया गया है क्या हुआ था स्टूडेंट 2018 तक 2018 तक 12th class के अंदर ये solid chapter था लेकिन 2019 में CBSC ने Solid State Chapter को Remove कर दिया ठीक है एक Solid State Chapter को Remove किया और एक जो आपका P Block Element Chapter है उसमें से Group 15 को CBSC ने Remove कर दिया था Slave Us को हलका कर दिया गया था ठीक है लेकिन अब जो 2020 और 2021 है इसमें इन दोनों चीज़ को CBSC ने फिर से आपके Slave Us में सामिल कर लिया है जो Solid State Chapter है उसको भी सामिल कर लिया है और जो P Block Elements हैं P Block Elements के अंदर जो Group 15 था उसको भी फिर से Include कर लिया है तो अब जो 2021 में आपका 12th Class का CBSC का एक्जाम होगा उसमें Solid State Chapter भी आएगा और उसके अंदर आपका P Block का जो Group 15 है वो भी आएगा Students एक टाइप से CBSC न थोड़ा सा इसका मजाग भी बनाया हुआ है मजाग कैसे बनाया हुआ है 2018 तक Solid State Chapter था 12th में 2019 में Solid State को निकाल दिया और क्या कहा गया कि जो Solid State Chapter है उसको 11th में हम सामिल कर रहे है लेकिन 11th Class की NCRT की जो Book है उसमें कहीं पे भी 2019 का जो Edition है उसमें Solid State Chapter नहीं आया अब 2019 में Solid State Chapter को रिमूव कर दिया गया था लेकिन जो 2019 की NCRT की Book है ये देखिए ये NCRT के Book है मैं आप साथी लेकाया था इसको जो NCRT की Book है 2019 की इसमें Solid State Chapter रिमूव कर दिया था CBSE ने लेकिन उसके बावजूद इसमें Solid State Chapter दिया आ गया था ये देखिए दिख रहा है ये Solid State Chapter इनों ने NCRT की Book में दे रखा था तो यहीं से student को confusion हुआ था 2020 के जब इस साल पेपर हो रहे थे कि सर ये बारबा स्टुडेंट question कर रहे थे सर Solid State आएगा या नहीं आएगा तो 2020 के अंदर Solid State Chapter नहीं आया जो CBSE का इस साल मार्च में exam हुआ था उसके अंदर Solid State Chapter से कोई भी question नहीं आया पर NCRT में उन्होंने Solid State Chapter को दे रखा था एक और जो CBSE नहीं साल चेंज किया है वो क्या किया है पी ब्लॉक एलिमेंट्स में पी ब्लॉक एलिमेंट्स पी ब्लॉक एलिमेंट्स जो है student group 13 से start हो दे थे group 13 था 14 था 15 था 16 था 17 था 18 था group 13 और 14 यह तो आप 11th class में पढ़के आई ठीक है 12 में नहीं है दोनों 11th class के अंदर group 13 और 14 और जो group 15 है इसको 2018 में CBSE नहीं से हटा दिया 2018 में था यह 2019 में इसको remove कर दिया और अब 2020 और 21 में फिर से इसको सामिल कर दिया गया है तो अब जो आपका 2021 में आप 12 का जो chemistry का exam देंगे उसमें group 15 आएगा group 15, 16, 17 और 18 यह तीनों ही चारो groups आपके आएगे 15, 16, 17 और group 18 तो student अभी से आप लग जाईए बहुत सारे parents student मेरे पास phone कर रहे थे कि sir अभी lockdown चल रहा है करोना के कान बहुत time waste हुआ है students का तो CBST syllabus को कम करेगा CBST ने student syllabus को कम नहीं किया है बिल्कुल भी कम नहीं किया है solid state और group 15 को chemistry में सामिल करके syllabus और जादा बढ़ा दिया है ठीके तो आप इसको करें 15, 16, 17, 18 और solid state अभी ज़े लग जाईए बहुत खुबसूरत time है यह आपके पास खुबसूरत मोका है इस कुबसूरत मोके का फायदा उठाई है ओके